अस्सलाम वालेकुम, हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि EPM portal जो कि गवर्नमेंट ने एम्प्लॉय परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग पर्पज़ के लिए बनाई हुई है, इस पोर्टल पे कैसे रजिस्टर किया जाता है। तो आइए आज हम इस वीडियो के ज़रिए जानेंगे कि इस पोर्टल पे हम रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। इसके लिए जो गवर्नमेंट ने पोर्टल का आईडी दिया हुआ है, URL दिया हुआ है, वो है epm.jk.gov.in। लेकिन इस पोर्टल पे रजिस्टर करने से पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है संदेश, SANDES और सैंडस, जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करो। तो पहले हम अपने प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है SANDES, sandes app या संदेश ऐप, जैसे भी आप इसको पढ़ोगे। इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन करोगे और ये आपके फ़ोन के कुछ परमिशंस मांगेगा, वो आप अलाउ कीजिए। अलाउ करने के बाद आपको इस पर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आप नीचे मोबाइल नंबर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कीजिए। लेकिन याद रखिए, यहाँ पे आपको वही मोबाइल नंबर एंटर करना है जो आपके CPIS portal पे रजिस्टर्ड है। जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का CPIS portal है, वहाँ पे आपका ईमेल ID और आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर किया हुआ है, वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और इसके बाद एग्री पे क्लिक कीजिए और गेट OTP। अब आपके इस मोबाइल नंबर पे एक OTP आ जाएगा, वो OTP आपको यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप अपना नाम लिखिए, जैसे कि मैं अपने एक कलीग डॉक्टर फिरदौस अहमद का नाम यहाँ पे लिख रहा हूँ और यहाँ पे आप उसका फ़ोटोग्राफ ऐड कर सकते हो, ये आप लेटर ऑन भी चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे जेंडर, ये भी ऑप्शनल है। तो उसके बाद नेक्स्ट।
अब यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो। इसका मतलब है जो कॉन्टैक्ट्स आपके मोबाइल फ़ोन में है उनमें से जो जो इसके साथ रजिस्टर्ड है वो आपके साथ सिंक हो जाएंगे। मैं फ़िलहाल इसको स्किप करता हूँ। और ये आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए कहेगा, आप अभी फ़िलहाल इसको रहने दीजिए। तो ये sandes app पे हमने रजिस्टर कर लिया। नेक्स्ट स्टेप क्या है आपका, इस पे आपने रजिस्टर किया। ये एक चैटिंग ऐप है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए बनाई गई है। यहाँ पे वीडियो कॉलिंग के फीचर्स भी है, आप वीडियो कॉल भी यहाँ पे कर सकते हो। तो ये फीचर्स हम किसी और वीडियो में देखेंगे। फ़िलहाल हमें ये देखना है कि EPM portal पे हम रजिस्टर कैसे करेंगे। इसको इंस्टॉल करने के बाद, रजिस्टर करने के बाद आप वापस ब्राउज़र पे जाओगे और वहाँ पे ये पोर्टल खोलोगे epm.jk.gov.in। इसको खोलने के बाद आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे
रजिस्टर या लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए।
इस पे क्लिक करने के बाद अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया है तो आप अपना CPIS ID दोगे और पासवर्ड और उसके बाद कैप्चा और लॉगिन करोगे। क्योंकि हम पहली बार इस पोर्टल पे आ रहे हैं तो न्यू यूज़र पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप अपना CPIS ID दीजिए। अपना CPIS ID देने के बाद क्लिक कीजिए गेट डिटेल्स। अगर ये सही होगा तो आपकी डिटेल्स यहाँ पे फैच हो जाएगी। तो ये सही है और यहाँ पे डिटेल्स फैच हो गई। और इसके साथ साथ जो आपका मोबाइल नंबर है जिसको हमने sandes app पे रजिस्टर किया है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे भी आना चाहिए, क्योंकि ये इसी मोबाइल नंबर पे एक OTP send करेगा। इस OTP को रिसीव करने के लिए ही हमने sandes app या sandes app इंस्टॉल की है। तो हम सेंड OTP पे क्लिक करेंगे। OTP generate हो गया तो वो हमारे इस sandes app पे आ गया। तो हम उस ऐप को खोलते हैं। ये हमारे sandes app है और आप देखोगे हमारे यहाँ इस पे एक OTP आ गया। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कीजिए। सबमिट करने के बाद क्योंकि इसने ये रिसीव कर लिया, अब आपको एक यहाँ पे पासवर्ड सेट करना है। तो मैं यहाँ पे वीडियो को पॉज करता हूँ, तब तक मैं यहाँ पे लॉगिन पासवर्ड रखता हूँ अपना। तो मैंने पासवर्ड दे दिया और उसके बाद मैं रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैसेज आ गई registered successfully, please log in. तो अब हम इसको क्लोज़ करते हैं और यहाँ पे लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पे मैं CPIS number दूंगा।
तो मैंने यूज़र नेम दिया, पासवर्ड दिया और उसके बाद ये कैप्चा, ये जो इमेज में कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है तो ASS9 कुछ लिखा हुआ है। अगर आपको कभी यहाँ पे कुछ टेक्स्ट दिखाई नहीं देता है, रीडेबल नहीं होता है, तो राइट साइड में ये रिफ़्रेश का बटन है, इस पर आप क्लिक करके नया कैप्चा जनरेट कर सकते हो। तो मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो ये सक्सेसफुली लॉगिन हो गया हमारा EPM portal पे। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्या करना है, जो आपका ऑफिसर है, रिपोर्टिंग ऑफिसर है, HOD है, हेड ऑफ the department है, तो उसने भी ऐसे ही रजिस्टर किया हुआ होगा और उसका CPIS number आपको यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद गेट डिटेल्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐसा करोगे तो इसके बाद जो भी मंथली रिपोर्ट्स आप भरोगे वो आपके इस रिपोर्टिंग ऑफिसर को जाएंगे और वो उसको वेरीफाई करेगा। तो फिलहाल मंथली रिपोर्ट्स भरने के लिए आप मेन्यू पे जाओगे और यहाँ पे सबमिट एक्टिविटीज़, सबमिट रिपोर्ट पे क्लिक करोगे और उसके बाद आप अपना जो आपका मंथली प्रोग्रेस रिपोर्ट है, MPR है, वो सबमिट करोगे और वो आपके जो रिपोर्टिंग ऑफिसर है उसको चला जाएगा और वो उसको इवालुएट करेगा। तो ये प्रोसेस है कि EPM portal पे हम कैसे रजिस्टर करते हैं। बहुत इजी है, कुछ ही स्टेप्स है। तो फर्स्ट आपको sandes app पे जाना है, वहाँ पे रजिस्टर करना है, उसके बाद EPM portal पे आना है जिसका एड्रेस है epm.jk.gov.in और यहाँ पे रजिस्टर करना है। सिर्फ ख्याल इस बात का रखना है कि sandes app पे जिस मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर करोगे वो आपके CPIS portal के साथ रजिस्टर्ड हो, तो तभी जाके OTP उस पर आएगा। तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।